मैं Akshay Narayan Pareek, assistant professor sociology, government college Bundi. आप एक, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करता हूँ राजकीय महाविद्यालय बूंदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। प्यारे विद्यार्थियों, आज का यह वीडियो बीए फर्स्ट ईयर के विद्यार्थियों के लिए है, जो कि प्रश्न पत्र सेकंड भारतीय समाज, Indian Society जो हमारा प्रश्न पत्र है उससे संबंधित है, और जिसके अंतर्गत हम लोग कर्म की बात हमने की, धर्म की बात हमने की, और तो आज के इस टॉपिक में हम लोग Purushartha की बात करेंगे। <clears throat> कहने का तात्पर्य है, भारतीय संस्कृति के जो मूल तत्व हैं, मूल अवयव हैं, या ये कहें कि भारतीय संस्कृति में जिन तत्वों का अहम योगदान है उनमें से Purushartha भी एक है। जब भी भारतीय समाज की, भारतीय संस्कृति की हम बात करते हैं या आध्यात्मिक विचारधारा की हम बात करते हैं तो Purushartha उसमें एक महत्वपूर्ण बिंदु है और उसके बारे में आज हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे और जानने का प्रयत्न करेंगे कि वास्तव में Purushartha क्या है, कौन-कौन से Purushartha होते हैं, Purushartha के तत्व कौन-कौन से हैं और Purushartha का क्या महत्व है, समाजशास्त्रीय महत्व क्या होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। <clears throat> सबसे पहले तो यदि हम देखेंगे तो जो हमारी हिंदू विचारधारा है उसके अनुसार जो भारतीय संस्कृति है वो आध्यात्मिकता और भौतिकवाद, इन दोनों का संगम है कि <clears throat> यहाँ आध्यात्मिकता और भौतिकवाद दोनों का मिला-जुला रूप देखने को मिलता है। मनुष्य अपनी भौतिक आवश्यकताओं के साथ-साथ आध्यात्मिकता को भी बनाए रखे हुए है। कहने का तात्पर्य है कि ये एक ऐसी संस्कृति है, भारतीय संस्कृति की ऐसी संस्कृति है जो कि अपने आप को स्वयं को अक्षुण्ण बनाए है, अति प्राचीन काल से, लंबे समय से अक्षुण्ण बनाए हुए है। और इतनी संस्कृतियाँ आई और चली गई, परंतु जो भारतीय संस्कृति है इसने अपने आप को बचाए हुए है। इसका कारण ये है कि इसमें भौतिकवाद और आध्यात्मिकता दोनों का सम्मिलित रूप है, दोनों को हम सम्मिलित रूप में इसमें देख सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं जो Purushartha है वो भौतिकवाद या भौतिकता और आध्यात्मिकता, यदि हम देखें तो Purushartha दोनों का सम्मिश्रण है। व्यक्ति Purushartha के अंतर्गत आध्यात्मिकता को भी जीता है और भौतिकता को भी जीता है। हम आगे बात करेंगे कौन-कौन से Purushartha होते हैं, तब हम इस पर विस्तृत चर्चा करेंगे। अब देखते हैं सबसे पहले Purushartha का अर्थ, कि Purushartha का अर्थ क्या है। यदि सामान्य शब्दों में हम देखें तो जो Purushartha है वो प्राप्त करने के लिए उद्यम करना ही Purushartha कहलाता है। किसी भी चीज़ को या अपने उद्देश्य को, अपनी अभिष्ट चीज़ को प्राप्त करना ही Purushartha कहलाता है। और अभिष्ट चीज़ क्या है?
अभीष्ट चीज का तात्पर्य यहाँ है मोक्ष प्राप्ति, अर्थात वास्तव में जो मोक्ष जो जीवन का अंतिम लक्ष्य है उसकी पूर्ति के लिए जो अन्य पुरुषार्थ मनुष्य के द्वारा, मानव के द्वारा किए जाते हैं और इन इनके माध्यम से व्यक्ति को अपना लक्ष्य प्राप्त होता है। और वो लक्ष्य क्या है? वो लक्ष्य है मोक्ष की प्राप्ति। यदि हम देखें तो जो पुरुषार्थ है वो धरती लोक से परलोक में जाते हैं, मतलब संपूर्ण ये जो जीवन चक्र है और उसके बाद की जो स्थिति है जो कि मोक्ष तक जाती है या मोक्ष प्राप्ति है, जीवन का अंतिम लक्ष्य, उसमें सभी में पुरुषार्थ सम्मिलित होता है। और जो पुरुषार्थ हैं वो चार पुरुषार्थ बताए गए हैं। कौन-कौन से? धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। ये भारतीय संस्कृति में चार पुरुषार्थ के बारे में वर्णन मिलता है या चार पुरुषार्थ के बारे में चर्चा की गई है। पहला है धर्म, दूसरा है अर्थ, तीसरा है काम और चौथा है मोक्ष। तो अब इन चारों की हम <clears throat> विस्तृत चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले देखेंगे कि धर्म क्या है। तो यदि धर्म का सामान्य अर्थ देखें तो ध्रियते लोकोनेन, अर्थात धर्म वह है जिसे धारण किया जा सके, जीवन में उतारा जा सके, अर्थात वह, वह चीज जिसे व्यक्ति धारण कर सके या वे वे मूल्य जिनको जीवन में उतार सके और उनके अनुसार आचरण और व्यवहार कर सके। क्यों? क्योंकि जो धर्म है वही व्यक्ति को उसके कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ने के लिए और उसके दायित्वों को पूरा करने की प्रेरणा देता है। <clears throat> यदि हम देखेंगे, एक इसको एग्जाम्पल से समझेंगे, यदि, यदि कोई व्यक्ति ईश्वर में आस्था रखता है तो उस आस्था के कारण उसके मन में विश्वास पैदा होता है और वो अनैतिक या असत्य काम करने के बजाय सत्यता के मार्ग पर चलने का प्रयत्न करता है। तो ठीक उसी प्रकार जो धर्म है वो व्यक्ति को उसके दायित्वों को पूरा करने की प्रेरणा देता है। तो जो ये पुरुषार्थ हैं, सभी पुरुषार्थ हैं, ये महत्वपूर्ण हैं, परंतु धर्म के बिना अन्य पुरुषार्थों की पूर्ति नहीं हो सकती। इसीलिए तो कहा गया है ना कि जो व्यक्ति है वो इस जीवन का और पारलौकिक जीवन का, इन दोनों का जो मिक्सचर है वो इस पुरुषार्थ के द्वारा ही पूरा होता है। जो महाभारत में भी धर्म की व्याख्या की गई है वो यही की गई है कि जो संपूर्ण प्राणी मात्र की रक्षा करता है तथा सभी को धारण करता है। कहने का तात्पर्य है <coughs> कि व्यक्ति जब कुछ भी धारण करता है या ये कहें कि अपने कर्तव्यों की पूर्ति करता है तो वो धर्म के अंतर्गत आती है, वह स्वधर्म के अंतर्गत आती है। तो जो पहला Purushartha है धर्म कि व्यक्ति के द्वारा जो अपने दायित्वों की पूर्ति है, चाहे अब यह आवश्यक नहीं है कि वो दायित्व धार्मिक ही हों, धर्म से तात्पर्य है कि व्यक्ति के जो दायित्व हैं जिन्हें पूरा किया जाना है। तो ये पहला जो Purushartha है वो हुआ धर्म। अब आ जाओ दूसरा अर्थ। अर्थ को भी Purushartha में माना गया है, अर्थ को भी Purushartha माना गया है। व्यक्तिगत, पारिवारिक तथा सामाजिक दायित्वों की पूर्ति के लिए अर्थ की प्राप्ति, धन का कमाना, या ये कहें अर्थ, अर्थ का यहाँ आशय है जो भौतिक सुख और आवश्यकताएँ हैं व्यक्ति की, उनकी पूर्ति के लिए <coughs> व्यक्ति अर्थ अर्जन करता है, धन, धन का अर्जन करता है। तो यदि हम देखें पी एन प्रभु ने जो कहा है कि अर्थ वे सभी उपकरण व भौतिक साधन है जो सांसारिक समृद्धि की प्राप्ति के लिए आवश्यक है। अर्थात व्यक्ति की जो भौतिक सुख सुविधाएँ हैं या भौतिक आवश्यकताएँ हैं या व्यक्तिगत आवश्यकताएँ हैं, उनकी पूर्ति के लिए जब व्यक्ति धन का अर्जन करता है, अर्थ का अर्जन करता है, धन कमाने का प्रयत्न करता है, तो वो दूसरे Purushartha की श्रेणी में आता है। अर्थात पहला Purushartha धर्म, <coughs> दूसरा अर्थ। और ऋग्वेद में एक जो अर्थ है वो सब भौतिक वस्तुओं का उसको पर्याय माना गया है, जिसकी आवश्यकता पारिवारिक व धार्मिक कार्यों को पूरा करने के लिए होती है। यदि धन नहीं होगा, अर्थ नहीं होगा, तो व्यक्ति अपने पारिवारिक, धार्मिक और सामाजिक किसी प्रकार के कार्यों को पूरा नहीं कर पाएगा। इसलिए अर्थ का भी उतना ही महत्व है। तीसरा है काम। काम शब्द से आशय है जो है अपनी हिंदू विचारधारा है, हिंदू संस्कृति है, <coughs> उसके अंतर्गत जो काम है उसको पुरुषार्थों के अंतर्गत महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। जो भारतीय संस्कृति है उसमें जो काम है वो भी अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखता है, क्योंकि जो काम है वो सांसारिक जीवन के आधार के रूप में स्वीकार किया जाता है। यह व्यक्ति की सहज कामनाओं व वासनाओं का द्योतक है। इसे व्यक्ति की जो कामनाएँ और वासनाएँ हैं उसके रूप में समझा जा सकता है। इसलिए इसी कारण से ये जो Purushartha है वो सबसे निम्न कोटि का Purushartha माना गया है। जो काम है वो मानव के सहज स्वभाव और भावुक जीवन को अभिव्यक्त करता है।
तथा उसकी काम भावना और सौंदर्य प्रियता की प्रवृत्ति को संतुष्ट करता है। क्योंकि जो व्यक्ति है, जो उसके काम के दो पक्षों को हम देख सकते हैं, एक तो व्यापक, एक संकुचित। यदि बात करें व्यापक रूप में तो जो <coughs> काम है उसका अर्थ उन सभी इच्छाओं की संतुष्टि से है जो इंद्रिय परक है, जिसे इंद्रियों की संतुष्टि जिनके द्वारा होती है और मानव के जो सौंदर्यात्मक अथवा भावुक पक्ष को व्यक्त करती है। और जो संकुचित रूप में है वो काम व्यक्ति के यौन संबंधी जीवन को व्यक्त करता है। व्यापक रूप में तो ये व्यक्ति के जो सौंदर्य प्रवृत्ति है या ये कहें कि <coughs> व्यक्ति की इंद्रियों वाली प्रवृत्ति है उसकी पूर्ति करता है, और संकुचित रूप में जो काम है वो व्यक्ति के यौन संबंधी जीवन को व्यक्त करता है। तो एक पक्ष तो व्यक्ति की कामना से संबंधित होता है और दूसरा पक्ष व्यक्ति की वासना से संबंधित होता है, परंतु दोनों ही दोनों ही पक्ष मानव जीवन के लिए आवश्यक होते हैं, क्योंकि काम जीवन को आनंद को व्यक्त करता है और यह शारीरिक और मानसिक दोनों स्तरों पर ही प्राप्त किया जाता है। जैसे प्रेम, अनुराग, ये सभी सौंदर्य प्रियता, ये सभी के साथ साथ यौन संतुष्टि, ये भी इसके अंतर्गत या काम के अंतर्गत आते हैं। इसलिए जो Purushartha के अंतर्गत है वो काम को भी रखा गया है। और जो फ्रायड ने कहा है कि व्यक्तित्व के समुचित विकास में केवल काम प्रवृत्ति को ही महत्व दिया जाता है, क्योंकि भारतीय संस्कृति में यदि हम बात करें तो काम का महत्व इसलिए भी है कि जो यौन संबंधी इच्छाएँ हैं उनके साथ साथ जो काम है वो पति पत्नी में प्रेम बढ़ाता है, संतानोत्पत्ति होती है और व्यक्ति को पितृ ऋण से मुक्ति मिलती है। और यहाँ कहा गया है कि संतानोत्पत्ति के पश्चात ही व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है और समाज में निरंतरता बनी रहती है। इसलिए जो काम है Purushartha, उसका भी अत्यंत महत्व है। अगला है मोक्ष। जो मोक्ष है उसको जीवन का अंतिम लक्ष्य माना गया है कि सभी पुरुषार्थों की पूर्ति के बाद धर्म, अर्थ और काम तीनों की पूर्ति के पश्चात अंत में जो लक्ष्य होता है व्यक्ति का वो मोक्ष की प्राप्ति होता है। और जिस लक्ष्य के लिए ये धर्म, अर्थ और काम तीनों Purushartha किए जाते हैं। कापड़िया कहते हैं कि मोक्ष को मानव जीवन के चरम उद्देश्य एवं मानव की आंतरिक आध्यात्मिक अनुभूति के प्रतीक के रूप में माना जा सकता है कि जो मोक्ष है उसे मनुष्य के जो अंतिम अंतिम उद्देश्य, अंतिम लक्ष्य है उस अनुसार समझा जा सकता है। तो मोक्ष को हिंदू विचारधारा में भिन्न भिन्न रूपों में स्पष्ट किया गया है।
यदि हम देखें तो जो मोक्ष है, उसकी जो प्राप्ति है, वो जो तीन Purushartha हमने पढ़े, धर्म, अर्थ और काम, उन तीनों की पूर्ति के पश्चात ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। और मोक्ष का सामान्य शब्दों में यदि हम अर्थ देखें तो जो जीवन मरण का चक्र है, जो जीवन मृत्यु का जो चक्र है, उससे मुक्त होना ही मोक्ष कहलाता है। और व्यक्ति कब इससे मुक्त हो सकता है? जब वह नैतिक रूप से अपने अन्य पुरुषार्थों की पूर्ति करता है। इसलिए ये जो चारों ही Purushartha हैं, ये समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं कि धर्म का अपना स्वयं का एक महत्व है। जब व्यक्ति अपने दायित्वों की पूर्ति करता है तो वह समाज के लिए और व्यक्तिगत रूप से स्वयं के लिए भी कार्य करता है। इसी प्रकार से अर्थ जो कि दूसरे स्थान पर है, तो अर्थ का महत्व भी बिल्कुल स्पष्ट है कि किसी भी धार्मिक कार्यों की पूर्ति के लिए या किन्हीं धार्मिक कार्यों की पूर्ति के लिए, अपने दायित्वों के निर्वाह के लिए, पारिवारिक और सामाजिक कर्तव्यों की पूर्ति के लिए जो अर्थ है उसका, उसके धन है, उसकी अत्यंत आवश्यकता होती है। इसलिए अर्थ का महत्व भी समाजशास्त्रीय दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। उसी प्रकार काम, तो जो काम का है उसका भी महत्वपूर्ण स्थान है या उसकी भी महत्वपूर्ण समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण उपयोगिता है कि व्यक्ति की जो यौन कामनाएँ हैं, <coughs> व्यक्ति जब उनको उनकी पूर्ति करता है, साथ ही मानसिक तनावों से व्यक्ति को ये मुक्ति दिलाता है और जिसके परिणाम स्वरूप संतानोत्पत्ति होती है और वंश परंपरा चलती है। तो ये जो ये जो पूरी संरचना है, ये सभी चारों ही जो Purushartha हैं, ये अपना जैसे मोक्ष है, यदि मोक्ष की हम बात करें तो यह जीवन का अंतिम लक्ष्य है और धर्म और काम और अर्थ इनकी इसकी पूर्ति के साधन है। इसलिए जो <coughs> चारों ही पुरुषार्थों को समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान या अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया है। और जो पी एन प्रभु वो कहते हैं कि जो Purushartha हैं वो भारतीय सामाजिक जीवन का एक मनोवैज्ञानिक तथा नैतिक आधार कहा है। पी एन प्रभु ने इनको सामाजिक जीवन का एक मनोवैज्ञानिक और नैतिक आधार कहा है, जिससे व्यक्ति को मानसिक संतुष्टि प्राप्त होती है और उसके जो जीवन का अंतिम उद्देश्य है उसको प्राप्त करने में सहायता मिलती है। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने Purushartha के बारे में चर्चा की, Purushartha क्या है, इसका क्या महत्व है और कौन-कौन से Purushartha हैं जिनमें व्यक्ति कार्य करता है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।